जितने भी एडमिनिस्ट्रेशन है एजुकेशन डिपार्टमेंट की, ये सबके सब नलायक है। हमारे डायरेक्टर नलायक है, हमारे सीईओ नलायक है, क्योंकि ये एक्शन नहीं लेते, क्योंकि शायद इनके अटैचियों के रिश्ते हैं, ऑर्डर्स इनके हैं, तो ये अपने ऑर्डर्स ही अगर इंप्लीमेंट नहीं करवा पा रहे स्कूलों में जाकर, तो फिर मुझे एक चीज़ बताइए, इनसे नलायक ऑफिसर कौन हुए? मैक्सिमम स्कूल लूट रहे हैं, पेरेंट्स अपने आप को लुटवा रहा है। न्यू Education Policy बहुत बढ़िया पॉलिसी है, वो सरकार को एक प्लानिंग के साथ इंप्लीमेंट पॉलिसी करनी थी, लेकिन सरकार जो है वो फेल रही है जम्मू कश्मीर की, जम्मू कश्मीर की एडमिनिस्ट्रेशन फेल रही है। सबसे बड़ा नेक्सस अगर जम्मू कश्मीर में नहीं पूरे देश में मैं बात करूं तो सबसे बड़ा नेक्सस जो है वो स्कूल माफिया। ये सारी की सारी गलती जो है हमारे सिस्टम की है, हमारे लीडरों की है, हमारी गवर्नमेंट की है।
जय मां डोगरी, मैं अक्षय सागर और आप देख रहे हैं Raftar Jammu, चंद पलों की गुफ्तगू और सच से करवाएंगे रूबरू। Raftar Jammu के माध्यम से आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं पेरेंट्स एसोसिएशन के President Amit Kapoor जी। Amit Kapoor जी, Raftar Jammu में आपका हार्दिक अभिनंदन है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर।
Amit Kapoor जी, नया सेशन लग चुका है, कुछ क्लासें बैठ चुकी हैं, कुछ बैठने वाली हैं। और एक बात और देखने वाली ये है कि पेरेंट्स एसोसिएशन जो है इन दिनों ताबड़तोड़ प्रोटेस्ट कर रही है। दो तीन सवाल एक साथ आपके आगे रखूंगा। एक तो पेरेंट्स को क्या-क्या दिक्कत आ रही हैं, और दूसरा स्कूलों के द्वारा क्या-क्या मनमानी की जा रही है, और सरकार ने जो इस सेशन के लिए नई पॉलिसी क्या तैयार की है।
देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज का जो टाइम है, आज मैक्सिमम लुटेरे कहूँगा मैं, मैक्सिमम लुटेरे जो है वो इस ताक पे हैं कि किस तरह पेरेंट्स को लूटा जाए, किस तरह पेरेंट्स की जेबों, जेबें जो है वो खाली की जाए। लेकिन अफसोस इस बात का है कि मुझे, अ, कहने में कोई दिक्कत नहीं होती कि director education Jammu, director education Kashmir, अगर आपका चैनल भी डायरेक्टर के पास जाएगा ना, ये क्वेश्चन करेगा, तो मुझे नहीं लगता कि डायरेक्टर आपको इंटरव्यू देगा। कोई भी चैनल को वो इंटरव्यू देना पसंद नहीं करता। क्यों नहीं करता? उसकी वजह क्या है कि उसको पता है कि मेरे पास कोई जवाब नहीं है। ये है हमारे डायरेक्टर्स का हाल, हालत, ये है हमारे सीईओ जम्मू, सीईओ कश्मीर की हालत। ये लोग ऑर्डर तो निकालते हैं, लेकिन उस ऑर्डर को मनवाना कैसे है शायद इनको नहीं आता। तो यही चीज़ है, उसी वजह से पेरेंट्स बेचारा जो है वो ना तो कोई कंप्लेन कर पाता है, अगर कंप्लेन करे उसका कोई एक्शन नहीं होता, तो पेरेंट्स कंप्लेनें कर करके भी थक चुका है। तो बुक्स की, यूनिफॉर्म की, हर एक की लूट बताऊंगा जो इस टाइम चल रही है, लेकिन उससे पहले जो पॉलिसी का मुद्दा है मैं वो बता दूं। देखिए, पॉलिसी क्या है? न्यू Education Policy का हमने welcome किया था। न्यू Education Policy बहुत बढ़िया पॉलिसी है, लेकिन अफसोस इस बात का है कि हर स्टेट के पास जब वो पॉलिसी जाती है सेंटर से, तो स्टेट ने अपने हिसाब से वो पॉलिसी जो है उसका टाइम पीरियड जो है इम्प्लीमेंटेशन का रखना होता है कि जिससे किसी भी इनोसेंट्स को प्रॉब्लम ना आए। अब इनोसेंट्स के लिए किसने सोचना है? जो हमारे यूटी का राजा है, जो हमारे यूटी का, अ, जो भी हेड ऑफ बिठाया हुआ है हमारे एलजी साहब, और साथ में उनका जो सिस्टम, उनके एडमिनिस्ट्रेशन ने। अब सोचेगा कौन? अब देखिए, पॉलिसी आई, वैसी ही पॉलिसी गोवा में आई। गोवा वालों ने क्या किया, आज के टाइम जो जम्मू कश्मीर में प्रॉब्लम आ रही है वो गोवा में भी प्रॉब्लम आई। जम्मू कश्मीर में प्रॉब्लम क्या है कि जो यूकेजी क्लास में जितने भी बच्चे पास हुए हैं, तो मेरे हिसाब से अगर पच्चीस तीस हज़ार जम्मू कश्मीर में स्कूल है तो आप समझ सकते हैं कि लाखों बच्चा यूकेजी क्लास में होगा। तो लाखों बच्चों को जो प्रॉब्लम आई यूकेजी क्लास की कि किसी की एज पाँच साल थी, किसी की साढ़े पाँच साल थी, किसी की छः साल थी, किसी की साढ़े छः साल थी, और वहाँ पे दिया गया है सिक्स प्लस वाले को फर्स्ट क्लास में एडमिशन दी जाएगी। जब सिक्स प्लस वाले को एडमिशन दी जाएगी, अगर सिक्स से कम वाले को एडमिशन दी जाती है, कुछ स्कूल दे रहे हैं गांव दराज में, जैसे लोगों को पता नहीं है तो वो स्कूल दे रहे हैं, उनको टेंथ में प्रॉब्लम आएगी क्योंकि उनकी एज जो है वो सिक्सटीन टू सेवनटीन ईयर नहीं हो, हुई होगी, तो टेंथ में प्रॉब्लम आ जाएगी, टेंथ में पेपर नहीं होंगे उनके। अगर यहाँ पे अगर इनकी एज सिक्स प्लस नहीं है तो वो बच्चे बेचारे खज्जल हो रहे हैं, माँ बाप खज्जल हो रहे हैं, बच्चे डिप्रेशन में जा रहे हैं कि मम्मा हमने यूकेजी पास कर ली अच्छे मार्क्स के साथ, अब मैं फर्स्ट में जाऊंगा, मैंने नई बुक्स लेनी है, मैंने नया बैग लेना है। लेकिन अगर बच्चों को आप बोलोगे दोबारा आप यूकेजी में जाओगे तो आप सोचिए बच्चे पे क्या बीतेगी, उस माँ बाप पे क्या बीतेगी। देखिए, मैं रिलैक्सेशन की बात ही नहीं करता, मैं बात इम्प्लीमेंटेशन की करता हूँ कि इम्प्लीमेंट की प्लानिंग क्या है। इम्प्लीमेंट की प्लानिंग देखिए, मैं समझता हूं कि जो एलजी के एडवाइज़र होते हैं, जो एजुकेशन डिपार्टमेंट की चेयर्स पे बैठते हैं, वो वेल क्वालिफाइड होते हैं। अगर उनको वो एक क्वालिफाइड नहीं है, उनको इतनी नॉलेज नहीं है, तो वो गोवा से सीखें। गोवा में भी भाजपा की सरकार है, गोवा में इतने अच्छे तरीके के साथ इंप्लीमेंट की पॉलिसी उन्होंने। उन्होंने क्या किया, दो हज़ार इक्कीस बाईस, दो हज़ार बीस में ये पॉलिसी आई थी, दो हज़ार इक्कीस बाईस, चलो छोड़ो दो हज़ार इक्कीस बाईस, आज के टाइम भी अगर वो नर्सरी क्लास से स्टार्ट करें, नर्सरी क्लास जो है वो तीन साल की एंट्री बताई हुई है बच्चे की एडमिशन, तीन साल का क्राइटेरिया, तो आज वो नर्सरी वाली इंप्लीमेंट कर दें, दो हज़ार पच्चीस तो छब्बीस में वो फर्स्ट वाली इंप्लीमेंट कर दें, तो जाने कि जो नए बच्चे जो है अगर वो नर्सरी वाले अभी से इंप्लीमेंट करते हैं तो तीन साल के बाद दो हज़ार छब्बीस में अगर वो फर्स्ट वाली इंप्लीमेंट करते हैं तो ना तो जो यूकेजी क्लास के बच्चे अभी जो पाँच साल के हैं, साढ़े पाँच साल के जितने भी पुराने बच्चे हैं उनका तो कोई कसूर नहीं ना, उनकी तो एज का कोई कसूर नहीं।
Amit Kapoor जी, जिस तरह से आप जिस तरह से आप बात कर रहे हैं, ठीक है, सरकार ने पॉलिसी लाई, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन सरकार को ये नहीं चाहिए था कि जो नए बच्चे स्कूल में जाते हैं, जिन्होंने शुरुआत करनी है अपनी पढ़ाई की, उनके लिए पॉलिसी होती है, जो ऑलरेडी पढ़ रहे हैं उनके लिए।
सुनिए सुनिए प्लीज़। बहुत बढ़िया, मेरा यही क्वेश्चन था, मेरी यही आपको मैं बताना जा रहा था कि जो पुराने बच्चे हैं जो पढ़ रहे हैं तो उनका बेचारों का क्या कसूर। अगर आप 2010 का एक्ट पढ़ेंगे, उसमें 2010 में अगर S R O one two three पढ़ेंगे तो उसमें भी कोई एज लिमिट दी ही नहीं गई है। तो जब बच्चों को, पेरेंट्स को पता ही नहीं है, अब नई Education Policy आई है, अगर आप नर्सरी का जो ऑर्डर है, क्राइटेरिया है, अगर वो इस टाइम इंप्लीमेंट करते हैं और फर्स्ट वाला जो है वो 2026 में इंप्लीमेंट करते हैं, आप ट्रस्ट कीजिए कि किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और दो हज़ार टेंथ में भी बच्चों को कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यहाँ से सिर्फ इम्प्लीमेंटेशन का टाइम जो है वो सरकार को एक प्लानिंग के साथ इम्प्लीमेंट पॉलिसी करनी थी, लेकिन सरकार जो है वो फेल रही है जम्मू कश्मीर की, जम्मू कश्मीर की एडमिनिस्ट्रेशन फेल रही है। आज की मैं बात करूं, ये मैक्सिमम जम्मू कश्मीर की स्कूलों की बात है, चाहे वो प्राइवेट स्कूल हो, जेके बोर्ड हो, चाहे वो सीबीएसई हो। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि पेरेंट्स को ये नॉलेज होनी चाहिए कि हमें बुक्स कौन सी लेनी है, कौन सी नहीं लेनी, क्योंकि पेरेंट्स के साथ हमेशा मजाक किया जाता है, पेरेंट्स को हमेशा लूटा जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपका बच्चा जेके, स्टेट जेके बोर्ड में है, जम्मू कश्मीर बोर्ड में है, तो आपने वही बुक्स लेनी है जिसमें जेके स्टेट जेके बोर्ड लिखा होगा, यानी कि गवर्नमेंट की बुक्स लेनी है, वही आपके स्कूलों में लगेंगी, चाहे आप प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं, चाहे आप गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते हैं। लेकिन कुछ स्कूल क्या कर रहे हैं, J and K, JK government, state JK government जो बुक्स के साथ साथ आठ बुक्स ये गवर्नमेंट के लगा रहे हैं, चार बुक्स जो है वो एक्स्ट्रा अपनी बुक्स लगा रहे हैं, अपनी पब्लिश करवाई हुई बुक्स लगा रहे हैं, जिनके अगर गवर्नमेंट की 800 की बुक्स आती हैं तो इनकी चार बुक्स जो है वो 1200 की आती हैं। यानी कि इस तरह के ये लूट और पर्टिकुलर शॉप पे लूट लूटा जा रहा है। और आपको पेरेंट्स को ये नॉलेज होनी चाहिए, अगर आपका बच्चा प्राइवेट जेके बोर्ड स्कूल में पढ़ता है स्टेट में, जम्मू कश्मीर में, तो आपको सिर्फ जे के स्टेट बोर्ड की बुक्स लेनी है और दूसरी बुक्स, एक्स्ट्रा बुक्स नहीं लेनी।
अमित जी, आप पेरेंट्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हैं, आपको पेरेंट्स है, आप पेरेंट्स से कह रहे हैं, क्या आपको लगता है कि जो बातें आप कह रहे हैं वो पेरेंट्स जाके स्कूल में कर पाएंगे?
देखिए,
अगर करते हैं तो कई बार क्या होता है कि उनके बच्चों को टारगेट किया जाता है।
देखिए, मैं आपको बता दूं, इसके बारे में बात करूंगा। अब रही सीबीएसई, तो सीबीएसई में सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी की बुक्स जो पूरे देश में लगती है, वही जम्मू कश्मीर में भी लगती है। सीबीएसई स्कूल, जितने भी सीबीएसई स्कूल है जम्मू कश्मीर में, तो आपको एक्स्ट्रा बुक्स लेने की ज़रूरत नहीं होती। अगर कोई स्कूल लगाता है तो आवाज़ उठाइए, क्योंकि वो मुझे नहीं लगता कि वो क्या करते हैं, एनसीईआरटी की ही बुक्स का नाम लेके आपको लेसन आगे पीछे करके वही सेम बुक्स होती हैं जो हर साल चेंज कर दी जाती है और आपको लूटा जाता है। इसके लिए मेरा काम है आपको अवेयर करना, आपके चैनल के माध्यम से मैं अवेयर कर सकता हूँ। एक अब रही बात कि आपने कहा कि आवाज़ अगर पेरेंट्स उठाए, देखिए हमें पता है कि हमारे डायरेक्टर नालायक हैं, हमारे सीईओ नालायक हैं, क्योंकि ये एक्शन नहीं लेते, क्योंकि शायद इनके अटैचियों के रिश्ते हैं। अगर इनके अटैचियों के रिश्ते नहीं हैं तो ये साबित करें, ये साबित करें, एक्शन लें स्कूलों पे। जब ऑर्डर्स इनके हैं तो ये अपने ऑर्डर्स ही अगर इंप्लीमेंट नहीं करवा पा रहे स्कूलों में जाकर, तो फिर मुझे एक चीज़ बताइए, इनसे नालायक ऑफिसर कौन हुए? मैं तो कहूँगा कि एलजी का जो भी सिस्टम, एजुकेशन डिपार्टमेंट के जितने भी एडमिनिस्ट्रेशन है एजुकेशन डिपार्टमेंट की, ये सबके सब नालायक है या फिर इनसे इनके बड़े बड़े अटैचियों के रिश्ते हैं। और सबसे नालायक हमारे जम्मू कश्मीर के लीडर, जो पचहत्तर सालों से, मेरी एज चालीस साल है, अगर चालीस साल में देखो तो दस साल के बाद इतनी समझ आ जाती है कि हमारे भी बुक्स के यूनिफॉर्म का नेक्सस होता था। लेकिन आज अगर तीस सालों से मैं समझ पाया हूँ, तीस सालों से मैं वही लीडर देख रहा हूँ, लेकिन एक लीडर सामने नहीं आता। हर साल पेरेंट्स लूट लूटता है और ये लोग बड़े बड़े स्कूलों में जाके रिबन काटते हैं, बड़े बड़े स्कूलों में जाके अपने बच्चे जो ये वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाते हैं। अगर ये फीस देते भी होंगे, इनको कंसेशन होती है, इनको बुक्स यूनिफॉर्म की कंसेशन होती है, इनको वैसे तो फ्री में पढ़ाते हैं ये लोग। तो इसी वजह से ये स्कूल वाले सोचते हैं कि हमारा कौन बिगाड़े बिगाड़ेगा, लीडर्स हमारे साथ हैं, ब्यूरोक्रेट्स हमारे साथ हैं, और बड़े बड़े एलजीओ की पार्टियों में ये लोग जाते हैं।
अमित कपूर जी, जिस तरह से आप कह रहे हैं नया सेशन शुरू हो चुका है, शहर के बीचों बीच आपको पता है बुक्स की दुकानें हैं। अगर बच्चा वहाँ पर बुक्स का रेट कंफर्म करने जाता है तो पहले तो दुकानदार उसको बताएगा नहीं, फिर उससे पर्टिकुलर पूछा जाता है कौन से स्कूल से आए हो। अगर वो स्कूल का नाम लेगा तो आप वो बोलेगा कि नहीं है बुक्स, स्कूल से जाके ले लो।
बिल्कुल सही कहा। मैक्सिमम स्कूलों ने क्या धंधा अपनाया हुआ है, क्या कमीशन खोरी का एक बिजनेस है इनका। ये पर्टिकुलर शॉप पे बुक्स एक रख दी जाती है अपने ही पब्लिशर के साथ, पब्लिशर से हर स्कूल का अपना पब्लिशर है। तीन साल के बाद सिलेबस चेंज होना होता है, लेकिन हर स्कूल में हर क्लास में जब हम बच्चे हम पढ़ते थे, आप पढ़ते थे, तो उस टाइम क्या होता था, मेरा अगर मैं एट्थ पास हुआ तो मेरा छोटा भाई जो है वो एट्थ चढ़ा तो मेरी बुक्स के साथ पढ़ता था। लेकिन आज के टाइम क्या हो गया है कि टीचर या तो टॉन्ट मारना स्टार्ट हो जाती है, या फिर टीचर ये क्या करते हैं स्कूल वाले लेसन आगे पीछे करके, फोटो चेंज करके, बाहर का प्रिंट चेंज करके इन्होंने बुक्स ही चेंज कर दी जाती है। यानी कि चेंज होती नहीं, लेसन आगे पीछे होता है, यानी कि नई बुक्स आ गई, यानी कि हर साल सिलेबस भी अपने स्कूल से ये चेंज कर लेते हैं। यानी कि कानून जो है ये कुछ भी नहीं समझते। और ये सारी की सारी गलती जो है हमारे सिस्टम की है, हमारे लीडरों की है, हमारी गवर्नमेंट की है, हमारे जितनी भी गवर्नमेंट रही, चाहे वो कांग्रेस, बीजेपी, एनसी, पीडीपी, कोई भी सरकार रही, लेकिन इन लीडरों ने इन स्कूलों के खिलाफ कभी आवाज़ उठाई ही नहीं, क्योंकि इनको पता है कि हम लोगों लोग जो है अपने बच्चे भी इन स्कूलों में पढ़ाएंगे और रिबन भी इन स्कूलों में काटेंगे और अपनी पब्लिसिटी भी इन स्कूलों से लेंगे। शायद इसी वजह से ये लोग जो है, ये लोग माफिया के माफिया का एक रूप जो है, जो इन माफ स्कूल प्राइवेट स्कूल वालों ने, बड़े बड़े स्कूल वालों ने एक माफिया का रूप ले लिया। और सबसे बड़ा नेक्सस अगर जम्मू कश्मीर में नहीं पूरे देश में मैं बात करूं तो सबसे बड़ा नेक्सस जो है वो स्कूल माफिया है।
ठीक है, अभी तो बोलिए पेरेंट्स की बात हो गई, स्कूल की मनमानी की बात हो गई, सरकार द्वारा जो नई नीति बनाई है एजुकेशन के लेकर उसकी बात हो गई। अब बात करते हैं कि जो बच्चे स्कूल में फ़ीस देते हैं, क्वार्टरली, हाफ ईयरली या ईयरली, जनवरी, फरवरी, मार्च की अगर फ़ीस देनी होती है, दस तारीख को उसने कट ऑफ डेट रखी होती है। अगर बच्चा बीस तारीख को फीस जमा करवाता है तो उसको दस दिन की लेट फीस लग जाती है। लेकिन जो वो दो महीने के पैसे एडवांस दे रहा है, दो महीने की फ़ीस जो एडवांस जमा करा रहा है, उसका क्या?
सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि हमें क्वार्टरली फ़ीस देने की ज़रूरत ही नहीं है।
आप अगर मंथली फ़ीस भी देंगे तो आपको कोई भी रोक नहीं सकता। किसी भी स्कूल का अपना कोई रूल नहीं होता, जो गवर्नमेंट के रूल है वही रूल है। आप मंथली फ़ीस दीजिए, इनको क्वार्टरली फ़ीस मत दीजिए। क्वार्टरली फ़ीस एडवांस में आप क्यों दे रहे हैं, मुझे ये समझ नहीं आती। और स्कूल वाले आपसे इसलिए लेते हैं कि आपका पैसा यूज़ करके ये काफ़ी चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन ऐसा कोई रूल नहीं है कि आप तीन क्वार्टरली फ़ीस दें। दूसरा, कोई लेट फ़ीस आपसे एक पैसा भी नहीं ले सकता। लेकिन मैक्सिमम स्कूल लूट रहे हैं, पेरेंट्स अपने आप को लुटवा रहा है, क्योंकि पेरेंट्स की मजबूरी क्या है, उनका बच्चा बेचारा का पढ़ता है और वो सोचते हैं हमारे बच्चे को कहीं स्कूल से निकाल ना दे या हमारे बच्चे को कोई परेशान ना करे। लेकिन कोई स्कूल कुछ नहीं कर सकता। मैं भी चार साल से लड़ रहा हूँ, मुझे बदनाम किया इन्होंने बहुत, लेकिन साबित कुछ नहीं कर पाया आज तक। मैंने हमेशा आप लोगों को अवेयर करता रहा और करता रहूँगा। ये कुछ नहीं कर सकते। मुझे एक चीज़ बताइए, चार साल से मैं फाइट कर रहा हूँ, कौन सा बच्चा इन्होंने निकाल के बताया आज तक स्कूल से? कोई एक बच्चा बता दीजिए जो पेरेंट्स मेरे साथ चले भी, तो मुझे एक बच्चा बता दीजिए उनके स्कूल का इन्होंने बच्चा निकाल के बताया।
अमित कपूर जी, आप फाइट कर रहे हैं, पेरेंट्स एसोसिएशन के आप प्रेसिडेंट हैं, आपको दर्द है पेरेंट्स की, लेकिन एक बात और निकल के आ रही है कि अमित कपूर टीआरपी इकट्ठी करना चाहता है।
मुझे एक चीज़ बताइए, आप लोगों ने मेरे को इतनी टीआरपी, पेरेंट्स ने मेरे को इतना प्यार दिया है, हर आज के टाइम जम्मू कश्मीर में मुझे कौन नहीं जानता, और आप सबकी बदौलत है ये। तो मुझे आज टीआरपी की क्या ज़रूरत है? मैं आज भी, आज मैं पार्टी में हूँ, एक एक बड़े ओहदे पे बैठा हूँ, मैं जम्मू प्रोविंस का वाइस प्रेसिडेंट हूँ, मैं चाहूँ तो ये चीज़ें छोड़ देता, लेकिन ये ये यहीं से मुझे पहचान मिली है, यहीं से मुझे चार लोग जानते हैं। मैं आज भी आप लोगों को अवेयर कर रहा हूँ, मैं आज भी आप लोगों की फाइट करना करना चाहता हूँ, लेकिन एक पेरेंट्स कोई सामने आए, एक पेरेंट्स मेरे साथ खड़ा हो जाए, ताकि मुझे स्कूल वाला ये ना बोले कि अमित कपूर को पर्सनल लालच है। अमित कपूर के साथ अगर एक पेरेंट्स भी किसी स्कूल का खड़ा होगा, अगर अमित कपूर वहाँ पर नहीं खड़ा होगा, फिर मैं कसूरवार रहूँगा।
अमित कपूर जी, क्या लगता है पेरेंट्स क्यों नहीं सामने आते?
पेरेंट्स की मजबूरी मैं समझ सकता हूँ, क्योंकि पेरेंट्स बेचारा डरता है कि मेरे बच्चे के लिए मैं उधार उठा के भी पैसा देता हूँ, लेकिन पैसा उतना देना है जितना जायज़ है, जितना गवर्नमेंट ने बोला है। आप नाजायज़ पैसा देंगे तो मुझे नहीं लगता कि आपका नाजायज़ पैसा देने से आपके बच्चे को कोई स्पेशल कोई वहाँ पे उनको एक अलग क्राइटेरिया मिल जाएगा। गवर्नमेंट का ऑर्डर है, जेकेएफएफसी पे आप पढ़ सकते हो, उसकी वेबसाइट पे जाके रजिस्ट्रेशन फीस जिन लोगों ने किसी भी स्कूल में दी है वो वापस लीजिए। कैपिटेशन फीस और कैपिटेशन फीस, रजिस्ट्रेशन फीस या किसी भी अदर कोई एडमिशन फीस अगर आप लोगों ने दी है तो आप वापस लीजिए। मुझे ये समझ नहीं आ रही, अगर आप वापस नहीं ले सकते तो मेरे साथ खड़े रहिए, मैं आपके साथ स्कूल के बाहर मीडिया में एक्सपोज करने को तैयार हूँ, लेकिन एक पेरेंट्स सामने तो आए, एक पेरेंट्स खड़ा तो हो। मुझे फ़ोन करके आप कंप्लेन करते हो, मैं इस चीज़ का, मैं बड़ा अपने आप में प्राउड फील करता हूँ कि आप मुझे इस लायक समझते हो, मुझे कंप्लेन करते हो, लेकिन सामने आना पड़ेगा। और स्कूलों में फीसें, registration fees, capitation fees, admission fees अगर आप लोगों ने दी है तो वापस लीजिए। और एनुअल और ट्यूशन उतनी दीजिए जितना जेकेएफएफसी का अप्रूवल है, उससे ज़्यादा आप मत दीजिए और कोई आपसे फीस ये नहीं ले सकते। आपने ये सुना होगा कि हमेशा जब भी बच्चा पढ़ता है तो माँ बाप अपने बच्चे को घर से भेजते हैं स्कूलों में पढ़ने के लिए। अगर बच्चा नालायक निकलता है तो वो टीचर नालायक है, ना कि बच्चा नालायक है। वो स्कूल नालायक है, ना कि बच्चा नालायक है। क्योंकि बच्चे को तो माँ बाप ने भेजा ना घर से पढ़ने के लिए, अब पढ़ाना तो आप लोगों ने है। स्कूल में जो बच्चे नर्सरी से पढ़ रहे हैं कहीं, वो नाइन्थ में पहुंचे, अगर नाइन्थ में उनके मार्क्स कम आए, वो कहते हैं कि आप अपना बच्चे का जो स्कूल है वो चेंज कर लीजिए, हमारे स्कूल का टेंथ का रिजल्ट ख़राब हो जाएगा। देखिए मैं आपको बता दूं, ट्यूशन सेंटर क्यों चल रहा है? क्योंकि हमारे प्राइवेट स्कूल नालायक हैं। कोई एक प्राइवेट स्कूल बड़ा, हम पेरेंट्स बड़ी खुशी खुशी से पाँच पाँच दस दस हज़ार रुपये के स्कूल में डालते हैं, लेकिन आज आके फिर हमें ट्यूशन में बच्चा भेजना पड़ता है। मैं तो फिर भी ट्यूशन वालों को ये कहूँगा कम से कम वो बच्चा पढ़ाते तो हैं, वो बच्चे को पढ़ाते तो हैं, हमारा बच्चा चलाते तो हैं। वो ये प्राइवेट स्कूल वाले पाँच पाँच हज़ार रुपया फीस लेकर भी हमें हमें अपने बच्चे को ट्यूशन भेजना पड़ता है। तो सोचिए कितने नालायक लोग हैं इन बड़े बड़े प्राइवेट स्कूलों में।
ठीक है अमित कपूर जी, लास्ट में अगर कोई बात आप रखना चाहते हैं।
मैं पेरेंट्स से यही कहूँगा कि थोड़ा सा अवेयर हो जाइए। इनकी हर साल यूनिफॉर्म ये चेंज नहीं कर सकते, जो पिछले साल थी वही यूनिफॉर्म रहती है। कोई लाइन वाइन अगर ये चेंज करते हैं तो आवाज़ उठाइए। बुक्स जो है वो तीन साल के बाद चेंज होती है, पहले सिलेबस चेंज नहीं होता। अगर आपकी हर साल बुक्स चेंज हो रही है तो आवाज़ उठाइए। बुक्स जो है वो एनसीईआरटी की सीबीएस स्कूल में और जे एंड के स्टेट बोर्ड की बुक्स पे लिखा होता है गवर्नमेंट बुक्स, वही प्राइवेट स्कूलों में लगती है। जम्मू कश्मीर के अदर बुक्स ना लीजिए इनसे। इसलिए जागिए। Nine four one nine one nine one eight nine four मेरा नंबर है, आप किसी भी टाइम मुझे कांटेक्ट कीजिए, लेकिन एक पेरेंट्स मेरे सामने मेरे साथ ज़रूर खड़ा रहेगा, फिर देखिए मैं इनका क्या हालत करता
ठीक है अमित कपूर जी, बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
हूँ। धन्यवाद।
ये पेरेंट्स एसोसिएशन के President Amit Kapoor जी थे। काफ़ी सारे सवाल इनके आगे रखे ताकि हमारे जो जम्मू के पेरेंट्स हैं उन तक इनकी आवाज़ पूरी पहुंच सके और इन्होंने एक एक बात पर खुलासा किया, जो पेरेंट्स को दिक्कत आ रही है उसके बारे में बात हुई, स्कूलों द्वारा जो मनमानी की जा रही है उसके बारे में बात की और सरकार द्वारा जो नई पॉलिसी लाई गई है Education Policy उस पर इनसे बात हुई। और एक बात रफ्तार जम्मू के माध्यम से जम्मू कश्मीर सरकार से या भारत सरकार से कहना चाहते हैं, जो बच्चे ऑलरेडी स्कूल में पढ़ रहे हैं उन्हें डिस्टर्ब मत किया जाए। जो पॉलिसी आ रही है, जो बच्चा नया स्कूल में एंटर करता है, स्टार्ट करता है अपनी पढ़ाई, तो उसके लिए पॉलिसी बनाएं। जो ऑलरेडी बच्चे पढ़ रहे हैं या यूकेजी से जो फर्स्ट में जाने वाले हैं तो उनका मन नहीं ढहना चाहिए, पेरेंट्स का मन नहीं ढहना चाहिए, ताकि बच्चे जो हैं अच्छी ग्रोथ कर सकें। क्योंकि जिस तरह से मोदी कहते हैं कि जो युवा पीढ़ी है वही देश का भविष्य है। तो काफ़ी सारी इनसे बात हुई, बड़े ही बेबाक तरीके से इन्होंने अपनी बात रखी। आगे भी देखते रहें रफ्तार जम्मू। जय जम्मू, जय भारत।